देखिए दोस्तों, मोगरा का जो प्लांट है वो परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट में आता है, यानी इसकी जो फ्लावरिंग है वो कंटिन्यू साल भर चालू रहती है। पर गर्मी का जो मौसम है यानी मार्च, अप्रैल, मई और जून, ये चार महीने में इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में दोस्तों कलियाँ और फ्लावरिंग होती है, क्योंकि ये सीज़न इसके लिए ख़ास माना जाता है। तो इस सीज़न में हमें कुछ ऐसा काम करना है ताकि जो हमारे मोगरा का जो प्लांट है वो चारों महीने फूलों से भरा रहे। पर कभी-कभी कैसा हो जाता है कि एक बार फ्लावरिंग आने के बाद जो दूसरी बार जो फ्लावरिंग आती है वो बहुत ही कम आती है। इसके लिए ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए हमें क्या करना होगा, कौन-कौन सी काम है जो हमें करना बहुत ही आवश्यक है, और इसी के साथ-साथ हमें कौन सा fertilizer बनाकर हमारे जो मोगरा के प्लांट है उसमें यूज करना है ताकि हमारा प्लांट वापस यानी दोबारा फ्लावरिंग के लिए रेडी हो सके और हमारे मोगरा के प्लांट में बहुत ज़्यादा मात्रा में कलियाँ और फ्लावरिंग हो। तो कौन-कौन सी क्रिया है और कौन-कौन सा fertilizer जो हमें मिलाकर इसमें यूज करना है, वो सभी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके लिए इस वीडियो को स्किप मत करिए और वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मोगरा का एक ऐसा प्लांट है कि जिसमें एक बार फ्लावरिंग आने के बाद कम से कम पंद्रह या बीस दिन के लिए ये रेस्ट में चला जाता है, यानी उसमें कोई भी कलियाँ या कोई भी फ्लावरिंग नहीं होती है। तो इसी टाइम हमें इसकी हार्ड pruning और सॉफ्ट pruning करना होता है। ये आप देख सकते हैं इसमें एक बार फूल आकर चले गए हैं। तो हमें सबसे पहले जहाँ पे फूल आकर दोस्तों मुरझा गए हैं उस जगह को हमें कटर से या ब्लेड से अच्छी तरह से कट कर लेना है, यानी हमें सॉफ्ट pruning करना है। तो सॉफ्ट pruning करते वक्त एक बात का आपको ध्यान रखना है, जहाँ पे फ्लावरिंग आकर चली गई है वहाँ से कम से कम एक या दो इंच के नीचे से हमें कट कर लेना है ताकि उसमें नए ब्रांचेस आ सके। और जितनी ज़्यादा नई ब्रांचेस आएगी वो कलियों को साथ में लेकर आएगी, यानी हमारा प्लांट जितनी ज़्यादा ब्रांचेस निकालेगा उतना ही इसमें कलियाँ और दोस्तों फ्लावरिंग होगी। इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। और जहाँ जहाँ से हम लोगों ने ब्रांचेस को कट किया है वहाँ पे एलोवेरा का जेल का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि एलोवेरा का जेल ये एंटी फंगस और एंटी बैक्टीरिया दोनों टाइप से काम करता है। यानी हमारे जो ब्रांच है जहाँ पे हम लोगों ने कट किया है वहाँ का अगर कोई इन्फेक्शन होता है तो जो पूरी ब्रांच है वो धीरे धीरे सूखने लगती है। इसके लिए जब भी आप कोई भी प्लांट हो अगर उसकी हार्ड pruning करते हैं या सॉफ्ट pruning करते हैं तो एलोवेरा के जेल का हमें इस्तेमाल करना बहुत ही आवश्यक होता है। सॉफ्ट pruning करने के बाद जो हमारी सेकंड स्टेप है वो है fertilizer की। कोई भी प्लांट हो अगर हम सॉफ्ट pruning या हार्ड pruning करते हैं तो हमें कोई अच्छा वाला fertilizer देना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि उस टाइम पे इसकी नई ब्रांचेस निकलना चालू हो जाती है और नई ब्रांचेस के साथ साथ उसमें कलियाँ और फ्लावरिंग भी होती है। इसके लिए इस प्लांट को बहुत ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। इसके लिए दोस्तों कोई भी अच्छा वाला fertilizer हमें देना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। fertilizer को देने के लिए सबसे पहले आपका प्लांट जिस भी गमले में लगा हुआ है उसकी हमें दोस्तों मिट्टी को अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेना है और गुड़ाई करके हमें मिट्टी को बाहर निकाल देना है। हाँ, आप लिक्विड बेस में अगर fertilizer दे रहे हैं तो गुड़ाई करेंगे तो काफ़ी हो जाता है, हमें बाहर मिट्टी निकलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पर आप सॉलिड बेस में fertilizer दे रहे हैं तो हमें गुड़ाई करके कम से कम दो या तीन इंच तक मिट्टी को बाहर निकाल देना होता है। ये आप देख सकते हैं, मैंने इसकी दो या तीन इंच तक मिट्टी बाहर निकाल दी है। ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने ट्रे में दोस्तों अच्छी तरह से निकाल दी है। ट्रे में निकालने का रीज़न यही है कि इसे हम कम से कम एक या दो दिन के लिए धूप में अच्छी तरह से सुखा लेंगे। इससे क्या होता है, जो भी हार्मफुल बैक्टीरिया रहते हैं जो हमारे प्लांट के लिए घातक होते हैं, वो धूप के कारण अच्छी तरह से इसका कंट्रोल हो जाता है, यानी मर जाते हैं। नहीं तो फिर दोस्तों अगर आपके पास नई मिट्टी है तो उसका भी आप यूज कर सकते हैं। देखिए, हम लोगों ने दो दिन तक इसे अच्छी तरह से धूप में सुखाने के बाद हम fertilizer का यूज करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये बोन मिल, बोन मिल में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस रहता है। और जो सेकंड चीज़ हम मिलाएंगे वह है दोस्तों सड़े हुए गोबर की खाद, और इसमें पचास परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा रहती है। और ये आप देख सकते हैं जो वाइट कलर में आपको दिख रहा है, यह है दोस्तों अंडे के छिलके जो मैंने मिक्सर में अच्छी तरह से पीस लिए थे, यानी पाउडर बेस में बना दिया है। आपके पास अगर बोन मिल नहीं है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो फिर दोस्तों दोनों में से कोई भी एक ही चीज़ आपको इस्तेमाल करना है, क्योंकि हमें कैल्शियम के लिए इस दोस्तों चीज़ का इस्तेमाल करना है। और बोन मिल में और जो अंडे के छिलके हैं इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होता है, और जो भी फ्लावरिंग वाले प्लांट हैं उसे कैल्शियम की बहुत ही आवश्यकता होती है, इसलिए आप दो में से कोई भी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और तेज़ धूप के कारण हमें कोई हैवी fertilizer का भी यूज नहीं करना है, और जितना हो सके उतना आपको एक बात का ध्यान रखना है कि रासायनिक fertilizer हमें यूज नहीं करना है, और ज़्यादा मात्रा में ऑर्गेनिक fertilizer का भी यूज नहीं करना है, क्योंकि गर्मी के कारण जो पहले से हमारे प्लांट स्ट्रेस में रहते हैं, तो अगर हम लोग कोई हैवी fertilizer यूज कर देते हैं तो हमारे प्लांट को दोस्तों प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आपके पास सड़ी हुई गोबर की खाद नहीं है तो इसकी जगह पे आप वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे देखा जाए तो दोनों सेम मात्रा में काम करते हैं, यानी जिस तरह से हमारे प्लांट को दोस्तों न्यूट्रिशन चाहिए वो वर्मी कंपोस्ट से भी उतना ही मिलता है जितना सड़ी हुई गोबर के खाद से मिलता है। अभी आप देख सकते हैं जो हम लोगों ने fertilizer दिया था उसे अच्छी तरह से हमें मिट्टी में मिक्स कर लिया है। और हमें एक बात का ध्यान रखना है कि इसे देने के बाद कम से कम तीन दिन के बाद हमें कोई कॉफ़ी का पाउडर लेना है। और कॉफ़ी का पाउडर जो दो रुपये में पैकेट आता है उसे पानी में एक लीटर पानी में मिक्स करना है और जो भी हमारा प्लांट है उसमें दे देना है, क्योंकि हमारे जो मोगरा का प्लांट है उसे एसिडिक मिट्टी की पसंद रहती है, इसको आपको ध्यान रखना है। और जहाँ से हम लोगों ने गुड़ाई करके मिट्टी निकाली है उसी जगह पे जो हम लोगों ने fertilizer मिक्स करके जो मिट्टी बनाई है उसे हमें राउंड से भर लेना है, देखिए इस तरह से। और सिर्फ मोगरे के प्लांट को ही नहीं है, जो भी फ्लावरिंग वाले प्लांट है, फिर वो गुड़हल हो या दोस्तों रोज़ का प्लांट हो, उसी में इसी तरह से आप fertilizer देकर उसमें बहुत सारे फूल ले सकते हैं।
देखिए इस तरह से हमें राउंड राउंड से जो भी मिट्टी हम लोगों ने निकाली थी उसे वापस भर लेना है। और ये कम से कम एक महीने तक इसके बाद कोई भी fertilizer हमें देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जब तक इसमें नए फ्लावरिंग नहीं आते हैं। अभी जो इसके साथ जो कलियाँ आएगी वो कलियाँ दोस्तों फूल बन के जब मुरझा जाएगी और जब दोबारा हमें फ्लावरिंग लेना है उसी टाइम हम लोग वापस इस fertilizer को रिपीट करेंगे। उससे पहले हमें कोई भी fertilizer नहीं देना है। गर्मी के मौसम में हम जब भी पानी देते हैं तो एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, एक तो आपको सुबह में पानी देना है या फिर शाम को, यानी सुबह में नौ बजे से पहले और शाम को छः बजे के बाद ही पानी देना है। क्योंकि दोस्तों दिन में काफ़ी धूप होने के कारण जो गमले की मिट्टी है वो काफ़ी हीट रहती है। अगर उस टाइम हम पानी देते हैं तो पानी गर्म होने के कारण जो हमारे प्लांट के जो रूट्स है वो दोस्तों डिस्टर्ब हो जाते हैं। इसके लिए आपको इस बात का आपको ध्यान रखना है। और ये प्लांट दोस्तों ऐसा प्लांट है कि इसे कम से कम सात या आठ घंटे की कंटिन्यू धूप चाहिए। तो आप इसे ऐसी जगह रखिए जहाँ पे सात से आठ घंटे की नहीं तो कम से कम तीन या चार घंटे की धूप आती हो, क्योंकि अभी धूप काफ़ी तेज़ है। और आप देख सकते हैं ये दोस्तों ये अभी सात दिन हुए हैं और सात दिन में इसके नए ब्रांचेस तो निकली ही है, पर साथ में इसमें कलियाँ आप देख सकते हैं ये कलियाँ भी आ चुकी है। और धीरे धीरे करके ये प्लांट पूरी तरह से कलियों से और फूलों से भर जाएगा। ये जो अभी मोगरा का प्लांट जो देख रहे हैं ये मैंने कटिंग से ग्रो कराया था, वो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, सिर्फ इसे सात या आठ महीने का ही है दोस्तों ये प्लांट है। इसके लिए इसकी साइज़ छोटी है। अगर आपके पास बड़ा वाला प्लांट है तो आप इसकी हार्ड pruning करके या सॉफ्ट pruning करके कोई अच्छा वाला fertilizer देते हैं तो आपका ये प्लांट पूरी तरह से फूलों से भर जाएगा। और इतने फूल आते हैं कि आपके प्लांट में दोस्तों जो पत्ते हैं वो पत्ते भी दिखाई नहीं देंगे। अगर आपके मोगरा के प्लांट में इस तरह से अगर लंबी वाले ब्रांचेस निकलती है तो सबसे पहले इसे कट करके बाहर निकाल दीजिए, क्योंकि इसमें कोई भी कलियाँ नहीं आती है। और क्या होता है कि जो न्यूट्रिशन हमारे कलियाँ को चाहिए वो दोस्तों न्यूट्रिशन ये जो ब्रांचेज वेस्टेज ब्रांचेस है वो दोस्तों न्यूट्रिशन ले लेती है। इससे क्या होता है हमारी जो कलियाँ की जो साइज़ है वो छोटी रह जाती है। और इसी के साथ साथ कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जो कलियाँ अच्छी तरह से न्यूट्रिशन नहीं मिलने के कारण वो दोस्तों झड़ जाती है। इसके लिए जो वेस्टेज दोस्तों ब्रांचेस है या पत्ते हैं उसे हमें कट करके निकाल देना है। देखिए जिस तरह से मैंने आपको इस वीडियो में दो स्टेप बताई है उसको वन बाय वन आप फॉलो करते हैं तो आपका जो भी प्लांट है जिसमें कलियाँ कम आ रही है या आ ही नहीं रही है तो आप देखेंगे कि आपका जो प्लांट है वो पूरी तरह से कलियों से और फूलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों अभी आपसे विदा लेता हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक्स और कमेंट्स करना ना भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।